नमस्कार, मैं ममता आप सभी का स्वागत अपने इस यूट्यूब चैनल पर करती हूँ। आई होप आपको मेरी पिछली वीडियो पसंद आई होगी जो मैंने constitution असेंबली पढ़ाया था। और आज का हमारा टॉपिक है उद्देश्य प्रस्ताव। आज का टॉपिक शुरू करने से पहले एक बार constitution असेंबली का क्विक रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए और समझ में आ जाए। तो मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन के सुझाव के कारण हुआ था। इसमें कहा गया था कि 10 लाख लोगों पर एक ही सदस्य का निर्वाचन किया जाएगा, जिसके आधार पर ती थ्री एटी नाइन सीटें हुई थी और इन सीटों को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया था, जिसमें दो सौ बयानवे ब्रिटिश भारत, चार चीफ कमिश्नरी क्षेत्र थे और तिरानवे देसी रियासतें थीं। चार जो चीफ कमिश्नरी क्षेत्र थे, इनको मैंने आपको एक इजी मेथड बताया था, ए, बी, सी और डी। ए से हो गया हमारा अजमेर यानी मारवाड़ का क्षेत्र, बी से हो गया हमारा बलूचिस्तान, सी से कुर्ग यानी जो आज का कर्नाटक है, और डी से हो गया हमारा दिल्ली। इसी के साथ ही मैंने उसमें बताया था कि तीन जूनी योजना आई थी, जिसे हम माउंटबेटन की योजना भी कहते हैं। यह योजना आई थी तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को, जिसमें देश का विभाजन हुआ और दो सौ निन्यानवे सीटें रहीं, जिसमें से दो सौ निन्यानवे तो ब्रिटिश प्रांतों के थे और सत्तर देसी रियासतों के थे। और जब संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, तो इस दिन संविधान सभा में केवल 207 सदस्य प्रेजेंट थे और जिनमें से 15 में से 9 लेडीज़ें प्रेजेंट थी और 6 एब्सेंट थी। इसके साथ ही तिहत्तर मुस्लिम लीग भी एब्सेंट थे। इन्होंने संविधान सभा का पूर्णतः बहिष्कार कर दिया था और तेरह देशी रियासतें भी एब्सेंट थी। तो हमारे देश के पहले अस्थायी कार्यवाहक थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी और पहले स्थायी अध्यक्ष नियुक्त किए गए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, जो 11 दिसंबर 1946 को इनको नियुक्त किया गया था। और इसी के साथ हमारे संवैधानिक सलाहकार चुने गए B N Rao. I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। जिन्होंने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आगे देखते हैं उद्देश्य प्रस्ताव। 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा यह प्रस्ताव संविधान सभा में पेश किया गया, जिसको 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा में स्वीकार कर लिया गया। और इसी के साथ ही जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ था उसमें जो सिद्धांत थे उसको संविधान सभा में लाया गया और उनको सर्वोत्तम सारांश बनाया गया इस उद्देश्य प्रस्ताव में। इसके साथ ही मोतीलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में गठित 10 अगस्त 1928 को एक रिपोर्ट पेश की गई, जिसे हम सब नेहरू रिपोर्ट के नाम से जानते हैं। और 17 मई 1927 को कांग्रेस के मुंबई अधिवेशन में मोतीलाल नेहरू जी द्वारा यह प्रस्ताव पेश किया गया, जिसमें कांग्रेस के केंद्रीय और प्रांतीय विधानमंडलों के निर्वाचित जो सदस्य थे, वह राजनीतिक दलों के जो निर्वाचित नेता थे, उनके परामर्श से भारत के लिए संविधान निर्माण का आह्वान किया गया। इसी के साथ जून 1934 में कांग्रेस कार्यकारिणी द्वारा एक औपचारिक जो वयस्क मताधिकार हुए थे, उसके आधार पर निर्वाचन किया गया, जिससे संविधान सभा द्वारा संविधान तैयार किए जाने की मांग की गई। आई होप आप लोगों को इतना क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं। संविधान सभा अपने कार्यकाल में तीन चरणों से गुजरी। तो ये तीन चरण थे। प्रथम चरण था जो 6 दिसंबर 1946 से 14 अगस्त उन्नीस तक चली। इसमें नेहरू जी ने संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। वह उस आधार पर संविधान का जो प्रारूप था उसको तैयार करने की जो प्रक्रिया थी उसको प्रारंभ की। और द्वितीय चरण में 15 अगस्त उन्नीस से 26 नवंबर उन्नीस तक चली। इसमें संविधान सभा एक प्रभुत्व संपन्न एवं अस्थायी रूप में कार्य कर रही थी, जिसके साथ ही संविधान पर तीसरी बार 14 नवंबर उन्नीस को ही विचार शुरू हो गया और इसके पश्चात इसे पारित कर दिया गया। तीसरे चरण में यह चरण 27 नवंबर 1950 से मार्च उन्नीस सौ बावन तक चली। इस दौरान संविधान सभा अस्थायी संसद के रूप में कार्य करती रही, जब तक कि भारत में आम चुनाव न हो और इसके पश्चात कोई निर्वाचित प्रतिनिधित्व न चुना जाए। इसके साथ ही संसद का निर्माण नहीं हुआ था। और इस पूरी प्रक्रिया में संविधान निर्माण की जो प्रक्रिया थी, इस पूरी प्रक्रिया में दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन का समय लगा, जिसे हम कुल 144 दिन की बहस भी कह सकते हैं। आई होप आप लोगों को इतना ये तीनों चरण क्लियर हो गए होंगे। इसके साथ ही आप कोई सी भी बुक उठा के देखें तो आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आगे चलते हैं। आगे देखते हैं कि प्रारूप समिति का गठन। संविधान सभा की समिति में सर्वाधिक महत्वपूर्ण समिति थी प्रारूप समिति।
इस समिति का गठन 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ, जिसमें सात सदस्य थे और इस समिति का अध्यक्ष चुना गया डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो कई बार क्वेश्चन में पूछ लेते हैं कि हमारे प्रथम प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन हैं, तो आप लोग टिक करके आएँगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर. और इस दौरान प्रारूप समिति का जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण इसलिए कहा जाता था क्योंकि इस समिति के जो नए संविधान थे उसका प्रारूप तैयार करने की जिम्मेदारी इनको सौंपी गई थी। इसलिए विभिन्न समितियों के प्रस्तावों पर विचार करने के बाद इस प्रारूप समिति का गठन किया गया। तो संविधान का पहला प्रारूप फरवरी 1948 में प्रकाशित हुआ, जिसमें लोगों की शिकायतों, आलोचनाओं और सुझाव के परिप्रेक्ष्य में प्रारूप समिति ने इसके प्रारूप में महत्वपूर्ण संशोधन किए। आगे देखते हैं कि 15 नवंबर 1948 व 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनपचास के बीच संविधान के प्रारूप में प्रत्येक उपबंध पर संविधान सभा में विचार विमर्श किया गया, जिसके साथ संविधान सभा में संविधान के जो प्रारूप थे उन पे तीन बार वाचन हुए हैं। यानी इस पूरी संविधान सभा में प्रारूप को तैयार करने के लिए तीन बार विचार विमर्श किया गया है, ये यूँ कह सकते हैं तीन बार वाचन हुए हैं, जिसमें प्रथम वाचन संविधान सभा में 9 नवंबर को बी आर अंबेडकर जी द्वारा किया गया। इस दौरान संविधान सभा में पाँच दिन तक आम चर्चा चलती रही। आगे देखते हैं द्वितीय वाचन 15 नवंबर 1948 से प्रारंभ होकर यह कार्य उन 14 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास तक चला, जिसमें संविधान का खंडवाद पर विचार किया गया। I hope I hope आपको इतना क्लियर हो गया होगा। आगे देखते हैं कि संविधान सभा का तृतीय वाचन 17 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास डॉक्टर बी आर अंबेडकर के the constitution as settled by the assembly be passed प्रस्ताव के साथ आरंभ हुआ। और इसके साथ ही 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान सभा द्वारा इसे पारित किया गया और इसको घोषित कर दिया गया।
इस समय प्रारूप समिति के सदस्य थे doctor B R Ambedkar, N Gopal Swami, Alladi Krishna Swami Iyer और के एम मुंशी थे। आई होप आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। इसके साथ आप कोई सी भी बुक उठा के देखोगे तो आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और प्लीज़ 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 बुक ज़रूर उठा के देखें। और इसके साथ ही जो नए यूज़र हैं जिन्होंने मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे से जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो मैं जल्दी नई टॉपिक, नई वीडियो के साथ फिर मिलूँगी। धन्यवाद।